Good morning everyone, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 24 January 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs और साथ ही जानेंगे उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आज के डिस्कशन में सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में किस बैंक पर आरबीआई को देरी से सूचित करने पर 2 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो रिजर्व बैंक ने किस पर जुर्माना लगाया है? तो देखिए, रिजर्व बैंक ने जुर्माना लगाया है स्टैंडर्ड चार्टेड बैंक पर। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में स्टैंडर्ड चार्टेड बैंक पर आरबीआई की देरी से सूचित करने पर 2 करोड़ का जुर्माना लगाया गया है। कितने करोड़ का जुर्माना लगाया गया है? तो 2 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। आरबीआई ने कहा है कि बैंक पर आर्थिक जुर्माना आरबीआई धोखाधड़ी, कमर्शियल बैंकों और चुनिंदा वित्तीय संस्थानों द्वारा वर्गीकरण और सूचित करना दिशा निर्देश 2016 के कुछ निर्देशों का पालन नहीं करने के चलते स्टैंडर्ड चार्टेड बैंक पर 2 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। चलिए अब हम आरबीआई के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ देखिए, RBI Reserve Bank of India, Reserve Bank of India Bharat का केंद्रीय बैंक है। यह भारत के सभी बैंकों का संचालन करता है। रिजर्व बैंक भारत की अर्थव्यवस्था को भी नियंत्रित करता है। रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो देखिए, रिजर्व बैंक की स्थापना जो है वह 1 अप्रैल 1935 में हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो रिजर्व बैंक का मुख्यालय है मुंबई। रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। कौन है? तो शक्तिकांत दास जो हैं वह रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ऊकला के द्वारा जारी 2020 global internet speed test index में एक सौ उनचालीस देशों में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो देखिए, एक सौ उनचालीस देशों में भारत जो है वह एक सौ उनतीसवें स्थान पर रहा है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अब हम ऊकला के बारे में जान लेते हैं कि ऊकला क्या है। तो देखिए, ऊकला जो है वह एक most popular internet speed test website है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, ऊकला के द्वारा जारी 2020 global internet speed test index में एक सौ उनचालीसवें देशों में भारत एक सौ उनतीसवें स्थान पर रहा है, जबकि ब्रॉडबैंड स्पीड के मामले में 176 देशों में भारत 65वें स्थान पर रहा है।
जबकि कतर मोबाइल इंटरनेट स्पीड में दक्षिण कोरिया और यूएई को पछाड़ कर पहले स्थान पर है। कतर जो है वह किस स्थान पे है? पहले स्थान पे है। और ब्रॉडबैंड स्पीड के मामले में भारत पैंसठवें स्थान पर रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नीति आयोग के द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में कौन सा राज्य दोबारा देश के सबसे नवाचारी या इनोवेटिव प्रमुख राज्य के रूप में पहले स्थान पर रहा है? तो देखिए कर्नाटक जो है वह पहले स्थान पे रहा है। यहाँ देखिए मैप में ये है कर्नाटक। कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु। चलिए हम नीति आयोग के बारे में जान लेते हैं। तो नीति आयोग जो है वह भारत सरकार द्वारा एक नया संस्थान गठित किया गया है। यह किसकी जगह गठित किया गया है? तो देखिए नीति आयोग जो है इसे गठित किया गया है योजना आयोग के स्थान पर। किसके स्थान पे किया गया है? तो योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन किया गया है। कब गठन किया गया है? तो नीति आयोग का गठन जो है वह किया गया है 1 जनवरी 2015 में। नीति आयोग का मुख्यालय है नई दिल्ली। नीति आयोग के अध्यक्ष जो हैं वह हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं। तो नीति आयोग के अध्यक्ष अभी कौन है? हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। और नीति आयोग के सीईओ कौन हैं? तो चलिए हम सीईओ का भी नाम जान लेते हैं। तो नीति आयोग के सीईओ हैं अमिताभ कांत। कौन है? अमिताभ कांत। यह है नीति आयोग के सीईओ। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, नीति आयोग के द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में कर्नाटक राज्य दोबारा देश के सबसे नवाचारी या इनोवेटिव प्रमुख राज्य के रूप में पहले स्थान पर रहा है। तो कर्नाटक जो है वह पहले स्थान पर रहा है। दूसरे स्थान पे कौन सा है? तो देखिए दूसरे स्थान पे है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र है दूसरे स्थान पे। तीसरे स्थान पे कौन सा राज्य है? तो देखिए तीसरे स्थान पे है तमिलनाडु। तमिलनाडु जो है वह तीसरे स्थान पे है, क्योंकि पहला, दूसरा और तीसरा तो पूछता ही पूछता है। तो आप याद रखेंगे कि इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में पहले स्थान पे है कर्नाटक, दूसरे स्थान पे है महाराष्ट्र और तीसरे स्थान पे है तमिलनाडु। अब आगे देखिए, केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली ने पहला स्थान पाया है। केंद्र शासित प्रदेशों में पहले स्थान पे कौन सा राज्य है? दिल्ली है। और दूसरे स्थान पे कौन सा है? तो देखिए दूसरे स्थान पे है आपका चंडीगढ़। चंडीगढ़ हो गया आपका दूसरे स्थान पे। तीसरे स्थान पे है दमन और द्वीप। तीसरे स्थान पे दमन एवं द्वीप, यह है तीसरे स्थान पे। इस इंडेक्स 2020 में कर्नाटक ने 42.5 का स्कोर हासिल किया है। कितना का स्कोर हासिल किया है कर्नाटक ने? तो बयालीस पाँच का स्कोर हासिल किया है। चलिए अब हम जान लेते हैं इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 के बारे में। तो यहाँ देखिए, यह इंडेक्स या सूचकांक भारतीय राज्यों की नवाचार क्षमता और प्रदर्शन का आकलन करने के लिए एक कार्यप्रणाली प्रदान करता है। इस इंडेक्स के तहत सत्रह प्रमुख राज्यों, दस उत्तर पूर्वी और पहाड़ी राज्यों और नौ शहरी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, डीआरडीओ ने किस मंत्रालय के साथ भू खतरा प्रबंधन के लिए फ्रेमवर्क एमओयू पर हस्ताक्षर किया है? तो देखिए, डीआरडीओ ने एमओयू पर किस मंत्रालय के साथ हस्ताक्षर किया है? तो सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के साथ। यह हस्ताक्षर कब किया गया? तो देखिए, डीआरडीओ ने 20 जनवरी कब किया है? 20 जनवरी 2021 को तकनीकी आदान प्रदान के क्षेत्र में सहयोग को मंजूरी देने के लिए तथा अस्थायी भू खतरा प्रबंधन में सहयोग पर सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के साथ एक फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किया है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने हाल ही में सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के साथ भूखतरा प्रबंधन के लिए फ्रेमवर्क एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके तहत दोनों भूखतरा प्रबंधन से संबंधित पारस्परिक लाभ के विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग करेंगे। अब यहाँ देखिए, भूखतरा प्रबंधन पर डीआरडीओ के सचिव कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। और किन्होंने हस्ताक्षर किया है? तो परिवहन, सड़क परिवहन और राज मंत्रालय के सचिव गिरिधर अरामने ने। किसने किया है? तो डीआरडीओ के सचिव डॉक्टर जी सतीश रेड्डी और सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के सचिव गिरिधर अरामने ने। कब किया गया वो तो मैंने आपको बता दिया है, 20 जनवरी 2021 को किया गया है। आप इसे ध्यान रखेंगे। इसका उद्देश्य क्या है? तो देखिए, इस समझौते का उद्देश्य है राष्ट्रीय राजमार्गों पर भूस्खलन एवं अन्य प्राकृतिक आपदाओं के प्रतिकूल प्रभावों के खिलाफ सुरक्षा को सुनिश्चित करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध भजन गायक नरेंद्र चंचल का हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो देखिए, प्रसिद्ध भजन गायक नरेंद्र चंचल का 80 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है।
चलिए इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो यहाँ देखिए, प्रसिद्ध भजन गायक नरेंद्र चंचल का हाल ही में 80 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। उन्होंने अपना बचपन माता रानी के भजन को गाते हुए बिताया था। उनके भजन घर घर में मशहूर हैं। उनका जन्म 16 अक्टूबर 1940 में अमृतसर में हुआ था। अमृतसर में एक धार्मिक परिवार में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, श्रीलंका के किस तेज गेंदबाज ने हाल ही में फ्रेंचाइजी क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो किसने की है? की है लसित मलिंगा ने। ये हैं लसित मलिंगा। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। तो यहाँ देखिए, श्रीलंका के तेज गेंदबाज लसित मलिंगा ने हाल ही में फ्रेंचाइजी क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। उन्होंने बेहतरीन 12 साल के लिए मुंबई इंडियंस फ्रेंचाइजी के प्रशंसकों, अंबानी परिवार और अन्य सभी सहयोगियों को धन्यवाद दिया है। वे वर्ष 2008 के बाद से मुंबई इंडियंस आईपीएल फ्रेंचाइजी का हिस्सा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातीय कार्य मंत्रालय और किस राज्य सरकार ने संयुक्त रूप से प्रवासी श्रमिकों के लिए श्रम शक्ति डिजिटल डेटा सॉल्यूशन और ट्राइबल माइग्रेंट सेल की शुरुआत करने की घोषणा की है? तो यह किया गया है गोवा सरकार के द्वारा। अब यहाँ देखिए, जनजातीय कार्य मंत्रालय के मंत्री कौन हैं? तो जनजातीय कार्य मंत्रालय के मंत्री हैं श्री अर्जुन मुंडा। यह हैं जनजातीय कार्य मंत्रालय के मंत्री। श्री अर्जुन मुंडा ने आज गोवा की राजधानी पणजी में आयोजित एक कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से श्रम शक्ति, जो कि एक राष्ट्रीय प्रवासन सहायक पोर्टल है, यह क्या है? यह जो है ये एक राष्ट्रीय सहायक पोर्टल है, यह भी ध्यान रखें आप, का शुभारंभ किया। यह पोर्टल प्रभावी तरीके से प्रवासी श्रमिकों के लिए राज्य और राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रमों के सुचारू रूप से निर्णय में मदद करेगा। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, गोवा सरकार और जनजातीय कार्य मंत्रालय ने संयुक्त रूप से प्रवासी श्रमिकों के लिए श्रम शक्ति डिजिटल डेटा सॉल्यूशन और ट्राइबल माइग्रेंट सेल की शुरुआत करने की घोषणा की है। साथ ही जनजातीय कार्य मंत्रालय ने गोवा में जनजातीय शोध संस्थान, जनजातीय संग्रहालय, वन धन केंद्र और जनजातीय महोत्सव को भी मंजूरी दी गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, डीआरडीओ ने हाल ही में किस राज्य के तट से स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का सफल उड़ान परीक्षण किया है? तो देखिए यह किया गया है ओडिशा से। तो किस राज्य से किया गया है? ओडिशा। ऑप्शन नंबर डी जो है वह इसका करेक्ट आंसर है। ओडिशा की राजधानी है भुवनेश्वर। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, डीआरडीओ ने हाल ही में ओडिशा राज्य के तट से हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL के हॉक वन विमान के जरिए स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का सफल उड़ान परीक्षण किया है। इस स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का डिजाइन और विकास डीआरडीओ के हैदराबाद स्थित रिसर्च सेंटर इमारत द्वारा स्वदेशी तौर पर किया गया है। तो कहाँ किया गया है? हैदराबाद में स्थित डीआरडीओ का रिसर्च सेंटर इमारत में किया गया है। स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन के बारे में और जानकारी हासिल कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखिए, इसका शॉर्ट फॉर्म हो जाएगा S A A W. S for smart, A for anti, A for airfield and W for weapon, यानी smart anti airfield weapon. S A A W smart anti airfield weapon जो है वह 125 केजी का ग्लाइडिंग बॉम्ब है। क्या है? तो 125 किलोग्राम का ग्लाइडिंग बम है और यह जो है आसमान में उड़ रहे लड़ाकू विमानों से दागा जा सकता है। यह 100 किलोमीटर कहाँ तक? तो 100 किलोमीटर दूर से दुश्मन के बंकर, रडार, टैक्सी टैक्स, रनवे आदि पर घातक हमला कर सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है ASMI के बारे में सही कथन चुने। तो देखिए ASMI जो है वह एक पिस्तौल है। दो कथन दिए गए हैं। पहला कथन हमारा है यह एक नाइन एम एम की मशीन पिस्तौल है। दूसरा है इसे चार महीने में विकसित किया गया है। तो देखिए दोनों कथन जो है वह बिल्कुल सही है। पहला ऑप्शन है केवल एक, दूसरा ऑप्शन है केवल दो, तीसरा ऑप्शन है एक और दो दोनों। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वह इसका करेक्ट आंसर है। एक और दो दोनों जो है वह सही है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ और भारतीय सेना इंडियन आर्मी ने संयुक्त रूप से भारत की पहली स्वदेशी nine M M machine पिस्तौल ASMI विकसित की है। इसे चार महीने में विकसित किया गया है। अगर आपने एक जनवरी 2021 से लेकर के 23 जनवरी 2021 तक के Current Affairs को देखा होगा तो मैंने ASMI पिस्तौल के बारे में विस्तृत रूप से बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शुरू की गई एयर टैक्सी सेवा के बारे में सही कथन चुने। तो पहला कथन हमारा है यह एविएशन टरबाइन फ्यूल पर उड़ान भर सकती है। दूसरा कथन है इसमें एक पायलट और चार यात्रियों को बैठने की क्षमता है।
तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है केवल एक, ऑप्शन नंबर बी में कह रहा है केवल दो और ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है एक और दो दोनों। ऑप्शन नंबर डी जो है उसमें कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी जो है वह करेक्ट है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है क्योंकि जो कथन हमारा एक है वह भी गलत है और कथन दो वह भी गलत है। तो यहाँ देखिए फर्स्ट में हो जाएगा कि यह जो एयर टैक्सी है यह उड़ान भरती है स्टैंडर्ड 92 ऑक्टेन पेट्रोलियम फ्यूल से, और दूसरा इसमें एक पायलट और चार की जगह यहाँ पर सिर्फ तीन यात्री होते हैं। कितने? तो तीन यात्री। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए एयर टैक्सी में एक पायलट और तीन यात्रियों की बैठने की क्षमता है। यह एटीएफ यानी एविएशन टरबाइन फ्यूल के बजाय एवी गैस या स्टैंडर्ड 92 ऑक्टेन पेट्रोलियम पर उड़ान भर सकती है। यह देश की पहली एयर टैक्सी है जो कहाँ से कहाँ तक उड़ान भरेगी? तो देखिए हरियाणा के हिसार से चंडीगढ़ तक। कहाँ से कहाँ तक? तो हरियाणा के हिसार से चंडीगढ़ तक। गुरुवार को हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर जी ने इसका शुभारंभ किया। तो आज का ये डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। डिस्कशन आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य सूचित करें। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमें फॉलो करें। आप हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ। Have a good day.